हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं IMPORTHTML, इसका इस्तेमाल कहाँ पे होता है और हम इससे क्या-क्या कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। और मैं इससे सबसे पहले इसको थोड़ा सा डिस्क्राइब कर देता हूँ कि इसका यूज़ कहाँ पे करते हैं। IMPORTHTML जो है बेसिकली हम किसी website से किसी डेटा को हम फेच करने के लिए, जैसे टेबल हो, टेबल को हम फेच करने के लिए यूज़ करते हैं। जैसे मान लीजिए कि website पे कोई भी डेटा है और वो डायनेमिकली अपडेट होता है, तो आपको googlesheet पे उसका डेटा चाहिए, तो उसके लिए बेसिकली हम यूज़ करते हैं। तो वो, वो हम चलिए देखते हैं कैसे करेंगे। तो हमारे पास एक डेटा है, website है, देखिए जैसे विकिपीडिया है, और मुझे इसमें से ये टेबल निकालना है। और ये डेटा टेबल मतलब डायनेमिक होना चाहिए कि जब भी कभी अपडेट हो तो हमारे googlesheet में जो है ये टेबल अपडेटेड हो जाए। तो जितने भी इसमें टेबल हैं आप देख लीजिए, इसमें तीन टेबल है। एक तो ये टेबल हो गया, एक दूसरा ये टेबल हो गया, और ये तीस, ये पहला वाला ये टेबल हो गया। तो तीन टेबल है। तो हम यूज करके देखते हैं कि हम इसको कैसे लेके आएंगे। तो आपको IMPORTHTML लिखना है, ठीक है, HTML। और सबसे पहले पूछ रहा है यूआरएल क्या है, तो यूआरएल हम इसको कॉपी पेस्ट कर लेते हैं, यूआरएल, ठीक है। यूआरएल पेस्ट करने के बाद यहाँ पे डबल कोट के अंदर हम इसको पेस्ट कर देते हैं। और अब हमें निकालना क्या है, हमें टेबल निकालना है। टेबल, ये देखिए क्वेरी क्या है, टेबल, डबल कोट हमने क्लोज कर दिया। अब ये पूछ रहा है इंडेक्स, मतलब कि जो है आपको कौन सा टेबल निकालना है। ये नंबर ऑफ टेबल पूछ रहा है कि कौन सा टेबल निकालना हो, एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर, जितने भी टेबल हैं आप जो, जो भी आप टेबल का नंबर डालेंगे वो इसको लेके आ जाएगा। तो अभी फिलहाल हमें एक नंबर का टेबल निकालना है। और यहाँ पे जो है लैंग्वेज भी आप सेट कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए लोकल लैंग्वेज पूछ रहा है, तो आप ये जो नीचे आप ये दिखा रहा है आप इसको कॉपी करके डाल सकते हैं, कोई इशू नहीं है। आप यहाँ पे इसको डाल सकते हैं, चाहे यहाँ पे डाल सकते हैं, ये देखिए, ठीक है। और आपको एंटर करना है, ये देखिए ये टेबल आ गया। और मैं इसको दो नंबर का टेबल करता हूँ, यहाँ पे तो दो नंबर का टेबल दिखा देगा ये देखिए। तीन नंबर करूँ तो तीन नंबर का टेबल लेके आ जाएगा, ये देखिए। तीन नंबर का टेबल थोड़ा सा बड़ा है, लेकिन ये, ये भी निकाल के दे दिया इसने, ठीक है। तो फिलहाल हम इसको एक नंबर कर देते हैं।
तो इसका यूज़ जो है बेसिकली जो है किसी भी website से अगर टेबल फॉर्मेट में है डेटा तो उसको हम यहाँ पे googlesheet के अंदर फेच कर सकते हैं और ये डेटा ऑटोमेटिक अपडेट होता रहेगा। ठीक है, तो उम्मीद करता हूँ ये आपको कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा और IMPORTHTML का जो फंक्शन है वो आपको क्लियर हो गया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।